नमस्कार दोस्तो, मैं पाउन, मेरे चैनल टेकी पाउन में आप सबका स्वागत करता हूँ मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा सास्त्र, बाल विकास, एक्ट्स, राइट्स, एन्सीफ 2005 और जितने भी शिक्षन से संबंदित टॉपिक्स हैं वो सभी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे, आप उन्हें प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं आज का टॉपिक है हमारा विकास का पहला सिद्धान्त, मनोविश्लेशनात्मक सिद्धान्त, साइको एनलेटिकल थियोरी विकास के सिद्धान्त विकास के प्रकारों से ही उत्पन हुए, जितने विकास के प्रकार उतने ही उसके सिद्धान्त अता है विकास के प्रकारों की विभिन विद्वानों द्वारा जो व्याक्या की गई है, वही विकास के सिद्धान्त है ये सिद्धान्त विकास के विभिन प्रकारों की ही व्याख्या करते हैं तो पहला हम देखते हैं मनो विशलेशन आत्मक सिद्धान्त साइको एनोलेटिकल थियोरी यह है व्यत्तित विकास का सिद्धान्त भी कहलाता है इस सिद्धान का परतिपादन वियना के सिगमंट फ्राइड ने किया था सिगमंट फ्राइड ने मन की तीन दशाएं बताई थी नमबर वन चेतन भाग या चेतन मन यह मस्तिश्क का एक बटा दस भाग होता है जब भी व्यत्ति कुछ करता है तो प्रारम में वह चेतन मन का ही हिसा होता है जो कुछ भी आपको याद रहता है वह चेतन मन में होता है मस्तिश्क का जागरत भाग यही होता है दूसरा है अचेतन मन चेतन मन और अचेतन मन में के अंतर है चेतनमन जो जागता हुआ होता है active mind और अचेतनमन जो active नहीं है यह मस्तिश्क का 9 बटा 10 भाग होता है वर्तमान में जो करते हैं उसे चेतनमन या चीज पुरानी हो जाती है तो उसे अचेतनमन में होती है कटू अनुभूतियों, दुखद बातों तथा दमित इच्छाओं का बंडार जिसे व्यक्ति बूलाना चाहता है और वो जानबूच के उसे बूलाना चाहता है उसे हम किस में डाल देते हैं ऐचेतन मन में कि हम बूल जाएं वो चीदे कटू और कडवी बातों या दुख देने वाली बातों को बूलने के लिए ही अचेतन मन होता है नमर तीन, अर्धिचेतन मन चेतन मन और अचेतन मन के बीच के अवस्ता को अर्धिचेतन मन कहता है याद की हुई बातों को अचानक भूल जाना और अठक जाना, हकला जाना ये सभी अर्ध चेतनमन की दशाये हैं जैसे नई कार लेने की इच्छा वह चेतनमन की इच्छा होगी क्योंकि नई कार ले रहे हैं लेकिन यदि आपके पास कार लेने के लिए पैसे नहीं है तो आप धीरे-धीरे इस इच्छा का क्या करेंगे दमन करेंगे, इसको मारेंगे और हम इसे जान भूच कर फिर क्या करेंगे भूलने का प्रयास करते हैं जिससे यहा है इच्छा किस में चल जाएगी फिर अचेतन मन में चले जाती है कटू, कडवी, दुख देने वाली बातों को हम जान भूच कर भूलने का प्रयास करते हैं ये सब अचेतन मन का हिस्सा बन जाती है ऐसी बातें जो हमें हलकी फुलकी याद रहती है पूर्ण था याद नी रहती, वह अर्ध चेतन मन का हिस्सा बन जाती है अब देखते हैं, व्यक्तित की संरचना की तीन वस्ता है व्यक्तित का वर्गी करण, नमबर वन, इदम, इड़ सुख वादी सिध्धान्द का मानता है, जो अच्छा लगता है, वही करता है क्या गलत है, क्या सही, यह नहीं सोचता इदम, यह इच्छाओं का बंडार ग्रह है इसका संबंद अचेतन मन से है, तथा एनेतिक अपराधी कारें, तथा कूसुम समायोजन के लिए व्यक्ति के इदम ही जिम्मेदार होता है, यानि कि जो भी गलत कारें व्यक्ति करता है, उसके लिए कौन जिम्मेदार होता है, व्यक्तित का कौन सा बाग, इदम बाग जिम्मेदार होता है, बस वो सुख चाता है दूसरा है व्यक्तितु का प्रकार एहम इगो वास्तिक सिद्धानत है यह चेतन मन्द से संबंदित है समायोजन की अवस्था में इस्वयोग करता है व्यक्ति का कारेपालक है वास्तिकता से संबंद रखकर व्यक्ति चेतन मन्द का प्रयोग कर परिस्तितियों में समायोजन क करने लग जाता है यह वास्तिक्ता को स्विकार करता है व्यक्तित का यह जो भाग होता है वो क्या गरता है जैसा है इस्थिति वास्तिक्ता जो है उसे स्विकार करने में व्यक्ति की मदद करता है नमबर तीन है परम एहम सुपरीवो इसमें व्यक्ति बड़े-बड़े आदर मिक्ता में अत्यतिक विश्वास रखता है वह नैतिक व आदर्शवादी बातों में इतना हो जाता है कि वह वास्तिकता से दूर होकर क्या हो जाता है कू समायुजित होने लग जाता है सबसे आदर्शवादी नैतिकतावादी या सबसे अच्छी व्यक्तितु संडशना सूप पर इगो ही है आप देखते हैं मूल प्रवर्तियां दो मूल प्रवर्तियां बताई है सिग्मर फ्राइंड ने नंबर वन जीवन मूल प्रवर्ति जीजीविशा इरोस जो पोजिटिव बाते करता है वह व्यक्ति जीवन मूल प्रवर्ति का होता है दूसरा मृत्यू मूल प् अपने आप में मस्त रहने तथा अपने आप से प्रेम करने की क्रिया को ही नार्सी जिज्म स्वेमो कहते हैं व्यक्ति अपने आप से प्रेम करता किसी और के बारे में कुछ सोसता ही नहीं है नमबर E. ओडिपस एवं इलेक्टरा गंती 4-6 वर्ष तक ओडिपस ग्रंथी के कारण ही लड़का अपनी माता से ज़्यादा प्रेम करता है जबकि इलेक्टरा ग्रंथी के कारण लड़की अपनी पिता से ज़्यादा प्रेम करती है किशोरावस्ता में ये गरंतियां पूर्ण विक्सित हो जाती है जिससे लड़का और लड़की एक दूसरे के परती आकर्शित होने लग जाते है एफ लिबिडो गरंती सिग्मेंट फ्राइड ने काम प्रिवर्थी को ही लिबिडो का है यह एक स्वाभाविक प्रवर्थी होती है और यदि इस प्रवर्थी का दमन करने की इच्छा की जाती है तो व्यक्ति क्या हो जाता है फिर उसमायोजित हो जाता है उसका दिमाग खराब हो जाता है यह गरंती ही लेंगिक उर्जा की दिये भी जिम्मेदार है नम्बर ग, शैशव कामुकता, फ्रायड के अनुसार, शिशुओं में भी कामुकता पाई जाती है. अब आप सोचेंगे, शिशुओं में कामुकता कांसे आ जाती है? इसी बात पर फ्राइड के शिश्य जुंग का मतबेद हुआ और जुंग ने अपना अलग सिध्धान्थ विशलेशन आत्मक सिध्धान्थ का परतिपादन किया फ्राइड की लिबिडो ग्रंती शैश्वास्ता में अपनी कामुकता दिखाने लगती है फ्राइड का मानना था कि जो बच्चा माता का इस्तनपान करता है वो कामवासना के कारण ही करता है अब आप बोलेंगे कि लड़का भी करता है लड़की भी करती है इस्तनपान तो लेकिन लड़के ज़्यादा इस्तनपान करते हैं लड़कियों की तुल्ला में ये फ्राइड का मानना था